जोहार साथियों, स्वागत है आपका अपना YouTube channel StudywithJH09। आज का इस वीडियो उन छात्रों के लिए बहुत ही खुशी की बात है जो छात्र झारखंड homeguard की तैयारी कर रहे हैं। यह वीडियो बनाने का मेन पर्पस यह है कि आजकल की डिजिटली दुनिया में न्यूज़पेपर जो है बहुत कम लोग ही पढ़ते पाते हैं और इसलिए यह खबर उन सारे स्टूडेंटों के पास पहुंचना चाहिए जो छात्र झारखंड homeguard की तैयारी कर रहे हैं, ताकि वे लोग भी जो है झारखंड homeguard की तैयारी और जोश के साथ तैयारी करें। ठीक है, तो चलिए जानते हैं कि न्यूज़ क्या है। न्यूज़ है कि homeguard जवानों को समान कार्य के लिए समान वेतन का रास्ता जो है साफ हुआ है। ठीक है, इसका मतलब है कि जो है homeguard के जवानों को पुलिस कर्मियों के अनुमानित वेतन दिया जाएगा। ठीक है, इसका मतलब जो है जो homeguard का जवान है उनको पुलिस कर्मियों के अनुमानित वेतन के अनुसार उनको वेतन दिया जाएगा। तो इससे रिलेटेड क्या-क्या जो है ये प्रक्रिया जो हुई है ये इसके बारे में हम लोग आगे भी और जानते हैं अच्छा से। ठीक है, जो समान कार्य के लिए समान वेतन जो है इसका जो है राज्य सरकार जो है इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक एसएलपी दायर की थी, जो इसका जो है सुनवाई जो है शनिवार को हुआ और सुप्रीम कोर्ट द्वारा जो है इसको खारिज कर दिया गया, जिससे बीस हजार homeguard जवानों की जो है खुशी का लहर है। ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 12 जनवरी 2023 को झारखंड हाई कोर्ट ने सरकार के दायर एसएलपी की सुनवाई के दौरान आदेश दिया था कि homeguard जवानों को तीन माह के अंदर पुलिसकर्मियों के अनुमानित वेतन के बराबर सामान्य कार्य का समान वेतन लाभ दिया जाए। और इस पर सरकार ने हाई कोर्ट से homeguard के जवानों को समान कार्य के समान वेतन का लाभ देने के लिए छह माह का जो है समय मांगा था। और फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस एसएलपी को जो है खारिज करते हुए homeguard के जवानों को इंसाफ दिलाया है। और इस न्यूज़ से जो है कम से कम बीस हज़ार homeguard के जवान जो है वो बहुत खुश हैं और जितने भी स्टूडेंट जो homeguard की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी यह न्यूज़ बहुत खुशी की बात है। तो आप लोग अच्छे से और तैयारी करें ताकि आपको जो है आगे आने वाले दिन में हो सकता है आप लोग को पुलिस कर्मियों की के तरह जो है दर्जा दिया जाए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है आपके पास टाइम टू टाइम अपडेट आपको मिलते रहे। Thank you.